जैसे मेरे इस computer में speaker नहीं है तो मुझे बार-बार सुनने के लिए headphones लगाने पड़ते हैं लेकिन क्यों ना हम फोन को ही speaker बना दे तो जैसे अभी मैंने computer पे song play किया तो यह phone में सुनना ही दे रहा है और अगर मैं जैसे पोज करता हूं तो यह phone में भी पोज हो जाएगा volume कम ज्यादा करनी है तो यहां से में अगर volume कम ज्यादा करूंगा तो जो song की volume में वो भी कम हो जाएगी जैसा अगर music play कर रखा है तो अगर computer में कोई video play किया कोई songs play किया तो वो phone के speaker में सुना ही देगा बहुत इंट्रेस्टिंग ट्रिक्स आज मैं आपको बताने वाला हूं यह video जरूर पूरा देखना आए मैं आपको बताता हूं आपको क्या करना है तो पहला step आपको computer में जाना है chrome browser open करना है और यहां आपको audio ले spelling आप देख लो audio फिर r-e-l-a-y.net इस website पर आपको जाना है website पर विजिट करने के बाद में यहां पर android, linux और mac के लिए यह जो software दे रखा है इसको download करना है तो हम windows वाले हैं तो windows का यह जो software है वो download करना है यह download हो रहा है और आपको यह install करना होगा इस तरीके से आप क्या करेंगे software को install करेंगे यह बहुत आसान है software install होने के बाद में launch के उपर आप क्लिक करोगे और यह software आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा अब computer पे यह जो आपको IP दिखाई दे रहा है यह IP आपको क्या करना है फोन के अंदर आपको क्या करना होगा वहाँ पे जो option दे रहा है न लिखने का था वहाँ पे यह IP आपको लिखना है जिससे की क्या होगा आपका जो speaker है वो connect हो जाएगा अब step 2 जिस भी phone को आपको computer का speaker बनाना है उसके play store में जाके आपको यह audio ले जो Android आप पे वो download करके इसको open कर लेना है open करने के बाद में यह आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा बहुत ही simple है एक चीज आपको बताना चाहूँगा अगर आप Wi-Fi से connect करना चाहते है तो अगर कोई hot spot है जहां से hot spot चल रहा है किसी और phone का या router का उससे आपका जो phone का Wi-Fi है वो connect होना चाहिए जैसे यह मेरा जो Wi-Fi यह वो connect है और computer का जो Wi-Fi होता है मैं आपको एक बार computer का दिखाता हूँ computer का जो Wi-Fi होता है वो भी same hot spot से connect होना चाहिए मतलब एक hot spot है जिससे phone भी connect है और computer भी connect है इसका करने के बाद में आपको क्या दिखेगा आपके computer का नाम यहापको दिखेगा server के अंदर अब यहाँ प यह दोनों सेम सेम आपको दिखाई देंगे अगर सेम Wi-Fi से connect होगा तो अगर यह आपको connection यहाँ पर नहीं शो करता है तो जो computer पर आपको जो IP address दिख रहा था वो address यहाँ पर आपको डालना होता है हमारे condition में यहाँ पर हम इसके उपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा प्लस computer के screen पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको phone का जो नाम ही वो दिखाई देगा यह phone की जो volume होती है इसको आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो step 3 में हमें यहाँ पर जो audio device दे रखा है audio device के उपर क्लिक करना ही और यहाँ पर जो output devices होती है यहाँ पर आपका by default यह first वाला जो driver है वो select होगा तो आपको यह जो हेड़पॉन्स वाला यह second number का कर देना है अगर second number पर भी आपको voice सुना ही नहीं देती है तो फिर आपको यह थर्ड वाला जो option दे रखा है driver दे रखा है इसको select करना है हमें इसको हमने भी इसको select कर लिया है और उसके बाद में देखो मैं कुछ play करके आपको सुनाता हूं YouTube हमने जैसे अभी open कर लिया और यहाँ पर अभी मैं देखो एक play करता हूं song तो यह song आप किसमें सुन रहे हो देखो इसकी volume आपको किसमें आ रही है phone के अंदर ठीक है अब यह सुना ही नहीं दे रहा हूँ क्यूंकि mic दूर है तो मैंने यह पास में रखा है ठीक है और एक और चीज़ बताता हूं जैसे मैंने यहाँ पर रख दिया इसको और अगर मै वाल्यूम कम ज्यादा करता हूं तो आपके phone में भी जो volume है वो कम हो जाएगी ठीक है अगर volume बढ़ाओंगा तो phone में भी volume फुल हो जाएगी यह control आप यहां से भी कर सकते हो यहां से भी volume को कम ज्यादा कर सकते हो अब step 4 किसी के पास में wifi से करने का option नहीं है तो वो usb cable लगा के भी on कर सकता है जैसे कि हमने यह cable लगा दी और यहां पर usb tethering का option आ रहा है सेटिंग पर क्लिक करना यहां पर usb tethering जो लिखा हुआ है इसको आप on कर देना on करने के बाद में बैग जाना बैग जाने के बाद में कुछ देर वेट करना उसके बाद में computer की screen पर जाना यहां पर जो second यह देखो फोन से अब क्या हो रहा है और यह पोज हो रहा है तो इस तरीके से आप दोनों तरीके से फोन को क्या कर सकते हूँ computer का यह laptop में भी काम करेगा computer में भी काम करेगा तो I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपने भी अपने phone को speaker में convert कर लिया होगा अब से अगर आप computer laptop में कोई भी music वगेरा प्ले करोगे तो phone के speaker में सुनाई देगा अगर वीडियो पसंद आया है तो like और share कर दो और चैनल को subscribe करके notification bell को जरूर दबा दो मैं मिलूंगा ऐसे ही कुछ नए वीडियो के साथ में नमस्कार जैहिंग जैबारएं